Hello friends, good evening. मैं स्वाति आप सबका स्वागत करती हूँ अपने इस वीडियो में। तो कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे ही होंगे। और आप लोग को बप्पा के आगमन से कैसा लग रहा है? मुझे पता है कि आप सब अपने अपने पे बहुत खुश हैं और सब जगह पूजा पाठ चल ही रहा है। और अब तो गणेश चतुर्थी ख़त्म होने वाला है, तो इसके बाद तो फिर दुर्गा पूजा, दिवाली, ये सब फेस्टिवल्स आ रहे हैं। तो मतलब फेस्टिवल टाइम में कितना अच्छा लगता है ना, अंदर से अच्छा फील होता है कि हाँ फेस्टिवल है, एंजॉय होगा, मतलब घर में सब जगह खुशियाँ ही दिखती हैं। मेरे यहाँ तो दुर्गा पूजा बहुत अच्छे से मनाया जाता है, पर मुझे जहाँ तक पता है कलकत्ता का दुर्गा पूजा ज़्यादा फेमस है। वहाँ पे पंडाल वगैरह बहुत ज़्यादा अच्छा से मनाया जाता है, मतलब बनाया जाता है। और वहाँ पे तो शायद प्रिपरेशन भी स्टार्ट हो गया काफ़ी पहले टाइम से, कि मैंने मतलब इंस्टाग्राम वगैरह पे पोस्ट वगैरह देखा था कि वहाँ पे रंगोली वगैरह से कुछ कुछ बनाना वहाँ पे रोड वगैरह पे चालू ही हो गया है। तो वहाँ के तो बात अलग है, कभी अगर मैं गई तो मैं ज़रूर ब्लॉग वगैरह बनाऊंगी वहाँ का पूजा का। पर फ़िलहाल तो मैं अपने यहाँ पे ही खुश हूँ और यहाँ पे भी पूजा अच्छा ही होता है। और उसके बाद फिर दिवाली भी है, तो मैं दिवाली का भी तो दिवाली भी बहुत अच्छा लगता है कि चलो इतने दिनों बाद दिवाली, मतलब दिए वगैरह जलाएंगे और सब जगह रोशनी, खुशी, बस यही माहौल रहता है। वैसे आप लोग कौन सा फेस्टिवल ज़्यादा एंजॉय करते हो या फिर आपके यहाँ पे ज़्यादा अच्छे से मनाया जाता है? आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आप लोग कौन सा फेस्टिवल एंजॉय करते हो या अच्छे से मनाते हो। सबका अलग-अलग होता है ना, कोई किसी में एंजॉय करता है या कोई किसी के यहाँ पे, जैसे मेरे यहाँ तो दुर्गा पूजा में पाठ वगैरह भी चलता है नौ दिन का। बाकी आप लोगों को मेरा वीडियोस कैसा लग रहा है? अगर मेरा वीडियोस अच्छा लगे तो like, share and subscribe. Thank you.